ये घटना होई श्टिवेंसन परिवार के साथ जब वो छुट्टिया मना कर अपने घर वापस जा रहे थे जैनी श्टिवेंसन बताती हैं कि जब वो अपने घर चा रहे थे तो उनके बच्चों ने गाड़ी की पिछली सीट पर लड़ना शुरू कर दिया जिसकी वज़र से उन्होंने सोचा कि क्यों न रात में कोई प्रॉपर्टी बुग करके उसमें रुख जाया जायає और उन्होंने ऐसा ही किया उन्होंने एअर्बियन बिय के तुरू एक प्रॉपर्टी बुग की और वहाँ पर रात रुखने के लिए चले गए जिसके बाद उन्होंने उस चोटे से घर को देखना शुरू किया घर की दिवारें फुलो वाले वाल पेपर से ढकी हुई थी लेकिन तब ही अचानक उनकी बेटी का ध्यान एक फोटो पर गया जिसको देखकर उसने कहा कि देखो दिवार पर बारनी की फोटो लगी है बारनी आठ साल का था और जैनी स्टीवेंसन का सबसे चोटा बेटा था जिसके बाद सभी ने उस फोटो को देखा और जैनी स्टीवेंसन ने ये फोटो अपने ट्विटर पर शेयर की जैनी ने बताया कि जिस तरह के expression उस painting में दिखाए गए हैं बिलकुल उसी तरह के expression उनका बेटा हर समय बनाए रखता है जिस पर किसी और ने tweet करके ये भी दिखाया कि 50% overlay करने पर ये दोनों photos बिलकुल exact match हो रही थी जिसके साथ उसने ये भी लिखा कि आपको रात को ही उस जगा को छोड़ कर निकल जाना चाहिए था इस बात पर जैनी का कहना था कि हम logic से सोचने वाले लोग हैं और हमें तो ये चीज़ बहुत ही मसा किया लगी दोस्तों अगर कोई ऐसी घटना आपके साथ हो जाए तो आप क्या करेंगे मुझे comments में जरूर बताना और ऐसे ही interesting videos देखने के लिए इस channel को subscribe करें